नमस्का दोस्तों आज हम सिखेंगे कॉरल डो में वोड़ा फोन की लोगों हम सिंप्लिस्ट वे में कैसे ड्रो करें तब प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर देखें सबसे पहले हम कंट्रोल एंसर न्यू पेज ले ले लेते न्यू पेज में आ जाएंगे हम न्यू पेज में आने के बाद अब हम लेंगे हाँ से सरकल कंट्रोल के साथ हमें सरकल को ड्रो करना है ऐसे सरकल को ड्रो करने के बाद इसके अंदर एक और छोटा सा सरकल ड्रो करने है जोकि सिप्ट के साथ हमें कॉपी पेस्ट करके इस प्रकार से सेट करेंगे set करने के बाद यहां से लेंगे हम prehand tool prehand tool से हमें इस प्रकार से sign को draw कर लेंगे draw करने के बाद यहां से लेंगे हम shape tool shape tool से इस point पे click करेंगे right click करेंगे to curve curve करने के बाद इस point को ऐसे curve कर देंगे प्रकार से कर्व करने के बाद इस वाले लाइन पर क्लिक करेंगे राइट क्लिक टुक कर्व प्रकार से लाइन पर कर्व कर देंगे प्रकार से कर्व करने के बाद अब हमें इन दोनों शेप को सिलेक्ट करना है और यहां से इसको वेल्ड कर देंगे तो शेप हमारी इस प्रकार से बन जाएगी इस शेप पे क्लिक करके हमें इसको वाइट कलर कर देंगे बड़े वाले circle पे click करेंगे उसको red color कर देंगे इस प्रकार से करने के बाद पूरे shape को हमें select करना है no outline पे right click कर देना है और control G से group कर देंगे group करने के बाद shape को हमें हाँ पे set करेंगे अब हम इसके नीचे vodafone लिखेंगे तो text tool लेंगे गे chiff tool लेने के बाद यहां पर हम टाइप करेंगे vodafone видofone small letter में लिखेंगे इसको हम select करेंगे मान के सबढ़ shift के साथ select करने के बाद यहां से लेंगे pick tool pick tool से इसको बढ़ से corner से इस प्रकार से बढ़ करने के बाद यहां से font में आएंगे fonts इसको aerial black font दे देंगे इस प्रकार से then हमें यहाँ पे इसको set कर देना है प्रकार से set करने के बाद अब इस जो circle है इसको copy paste करके एक छोटू सा बनाएंगे और इस छोटू के circle को यहाँ पे set कर देना है हमें इसको हम उसी circle के measurement पे बना देते हैं set कर देंगे then पूरे shape को select कर लेना है control G से group कर लेंगे यह लिज़ों दोस्तों हमारी वोड़ा फॉन की logo रेड़ी है उमीदे आप सबको हमारी वीडियो पसंद आई होगी तो प्लीज हमारी चैनल को like, share and subscribe जरूर करें और हमें comment section पे जरूर बताएं आगे आपको कैसे वीडियो चाहिए thank you